Hello and welcome to How to Read the Hindu Newspaper. This is Economic Term Part 3. So we have 5 words today and the first one is Outlook of the Economy. Outlook of the Economy अगर Newspapers में या Magazines में कहीं भी आपको मिलता है तो आप समझ लो कि Outlook of the Economy का मतलब है कि देश की अर्थ भी होस था आगे कैसे बढ़ने वाली है? क्या ये मजबूती से आगे बढ़ेगी या फिर ये कमजोर होगी इसमें गिरावर दर्ज की जाएगी सरकार के घाटे बढ़ सकते हैं घढ़ सकते हैं इन सभी का जो अनवान है इसी को बोलते Outlook of the Economy अर्थ विवस्था के आगे बढ़ने का अनवान आगे बढ़ने इन दसेंस यहां पर ये नहीं है कि अध्विवस्था आगे ही बढ़ेगी आगे बढ़ने के अनवान से मतलब यहां पर है कि फ्यूचर का कि फ्यूचर में एकोनमी क्या कर सकती है ये अच्छी होगी कमजोर हो जाएगी और अच्छी होगी बहुत अच्छी होगी इसी को बोलते है आउट लुक of the economy कि अफिर हैं डिविडंड तो डिविडंड का economy में क्या आरथ हैं बाकी subjects में क्या आरथ हैं मुस पेडिसकासाज नहीं कर रहे हैं 2020 गा एकोनमी में मतलब होता है लाभान्ष लाभांश समझते हैं लाभु का अंश मानलों कि आपको विजनेस करते हो और आपको 100 रुपाय का profit हुआ लाभु हुआ और इस 100 रुपाय में से आपने 10 रुपाय मुझे दे दिये तो ये लाभांश कहलाएगा क्योंकि आपके लाभु का अंश है ये आपके profit का एक share या percentage है इसी को economy में बोलते हैं dividend ठीक है फिर पे आउट तो पे का मतलब तो चुकाना होता जाते ही है बर पे आउट का मतलब है धनराशी और किसी भी धनराशी के लिए अकसर पे आउट नहीं लगाते economy में कि आपने किसी को 100 रुपए दिये तो पे आउट लगा दिया गया नो नो पे आउट एक्चुल में economy में तब लगाते है जब कोई भी धनराशी बहुत अधिक होती है 1000 करोन किसी को दिये गए 500 लाख करोन किसी को दिये गए ऐसे amount के लिए पे आउट लगाते है मतलब होता है पूजी economy में capital का क्या मतलब है पूजी business शुरू करने के लिए economy में अर्थ व्योस्था में लोगों के पास क्या होनी चाहिए पूजी होनी चाहिए उसी पूजी को बोलते है capital और last word है हमारा आज का revenue revenue का मतलब होता है राजस्सो revenue का क्या मतलब है राजस्सो जिससे सरकार अगर खर्च कर रही है तो कहां से कर रही है उसको कहीं से पैसे मिलते हैं चाहिए वो tax से मिलता हो या अन्य जो भी साधन है उसके तो जो सरकार की कमाई होती है खासतोर से tax वाली non-tax भी इसमें शामिल है but especially tax वाली इनको बोलता है कि यह revenue है राजस्सो है मतलब सरकार की प्राप्ति साधारन भाषा में कहें तो सरकार की income so thank you for today